हेलो दोस्तों, आज की इस क्लास में आप सभी का स्वागत है और आज हम एक और नए tool की चर्चा करने वाले हैं जिसका नाम क्या है, hexa. Hexa एक प्रकार का cutting tool होता है, मतलब यह क्या होता है, काटने में इसका उपयोग किया जाता है। तो अब hexa के बारे में हम जानते हैं कि hexa की बनावट किस प्रकार होती है। यहाँ पर हमने देखा, हमारे द्वारा बनाया गया यह एक एडजस्टेबल hexa. अभी हम इसके प्रकार की चर्चा करेंगे जब हम जानेंगे एडजस्टेबल hexa क्या होता है, पर पहले इसकी बनावट देख लेते हैं। अब देखिए ये क्या है, एडजस्टेबल hexa है। और एक और होता है जिसे हम फिक्स्ड hexa कहते हैं, ये एक और प्रकार का है, पर इसकी बनावट देखते हैं फिर इसके प्रकार की हम डिटेल में चर्चा करेंगे। अब देखिए जो हमारा hexa है इसमें एक हैंडल होता है, एक फ्रेम होती है और दो होल्डर होते हैं और एक ब्लेड होती है। पर मुख्य दो भाग कौन से, एक फ्रेम और एक hacksaw frame और hacksaw blade. ब्लेड क्या होता है, ब्लेड के माध्यम से हम कटिंग का कार्य करते हैं और ब्लेड किस में फिट होती है, hacksaw frame में फिट होती है। अब देखिए तो क्या हुआ, अब ये हैंडल है, इसमें एक होल्डर फिट होता है और होल्डर में क्या होती है, रिटेनिंग पिन, मतलब उठी हुई पिन होती है जिसमें हम ब्लेड को फंसाते हैं। तो ये होल्डर है, ये फिक्स्ड होता है नट के द्वारा, इसे हम लंबा या छोटा नहीं कर सकते, इस इसकी जितनी लेंथ है उसको फिक्स रखा जाता है। और एक और होल्डर होता है जो फ्रेम में फिट होता है, इसकी लेंथ को हम छोटा या बड़ा कर सकते हैं, किसके सहायता से, बिंग नट की सहायता से। बिंग नट को फ्लाई नट भी कहा जाता है और इसका क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में आता है, जैसे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आते हैं उसमें पूछा जाता है बिंग नट का उपयोग कहाँ किया जाता है, मुख्यतः कहाँ किया जाता है, तो उसमें hexa एक ऑप्शन होता है और आपको वही टिक करना है, ध्यान देना इसको। तो अब ये बिंग नट है, इसे फ्ला, फ्लाइंग नट भी कहते हैं क्योंकि ये जैसे पंछी उड़ते हैं ना पंखों की तरह, देखिए आप इसका आकार दिख रहा होगा आपको, इसके माध्यम से हम होल्डर को है ना इसकी लेंथ बढ़ा सकते हैं या घटा सकते हैं। और इसमें भी क्या होती है, रिटेनिंग पिन होती है उठी हुई। अब दो ऐसी पिन और यहाँ उठी हुई होती है और ये हमारी ब्लेड है, इसमें होल्स होते हैं, दो होल होते हैं, ब्लेड होल कहा जाता है जिन्हें, और उसे फिक्स कर दिया जाता है। फिर होल्डर के माध्यम से इसे जितना भी टेंशन चाहिए उस मात्रा में इसे फिक्स कर दिया जाता है। तो इस तरह हमारा ब्लेड किसमें, hacksaw frame में फिट होती है। अब ये फ्रेम है, मैक्सिमम माइल्ड स्टील की बनी होती है, फ्रेम अलग धातु की बनी होती है और ब्लेड अलग धातु की बनी होती है। अभी ब्लेड की चर्चा करेंगे जब बताएंगे हम कि किस किस की बनी होती है। अभी फ्रेम किसकी बनी होती है, माइल्ड स्टील की बनी होती है मुख्यतः, और हैंडल लकड़ी का भी होता है, माइल्ड स्टील का भी होता है। और जो हमारी फ्रेम है इसे जा अभी क्या बोलते हैं, प्लास्टिक का भी बना दिया जाता है, कहीं कहीं लकड़ी का भी बना दिया जाता है, ये बात आप ध्यान दें। अब ये क्या हो गई हमारी हमने बनावट देख ली किसकी, hexa की। अब इसके हैंडल की बात करें तो ये भी दो प्रकार होते हैं, एक पिस्टल ग्रिप टाइप का, जो पिस्टल की ग्रिप होती है पकड़ने की, पिस्टल आपने देखी होगी सबने, ये देखी, अगर पकड़ें तो पिस्टल की ग्रिप जैसा है कि नहीं है, तो इसलिए इसे क्या कहा जाता है, पिस्टल ग्रिप। और एक होता है स्ट्रेट, जो हमने फिक्स टाइप के hexa में देखा है, एक स्ट्रेट हैंडल, और ये इसमें भी होता है, जो हमारी फिक्स टाइप की hexa है इसमें भी पिस्टल ग्रिप टाइप का हैंडल हो सकता है, जैसे एडजस्टेबल में दिखाया गया है। ये दोनों प्रकार के होते हैं हैंडल, यह भी समझ गए आप। तो बस अब देखिए, जो ये फिक्स्ड है और ये एडजस्टेबल है, इन दोनों में बस इतना ही अंतर होता है कि अब ये देखिए, आप देख रहे हैं ना परफेक्ट साइज। अब देखिए जो फिक्स्ड है इसकी जो ब्लेड है वो 250 से 300 एम एम तक ही रहेगी, मतलब इतनी लेंथ के हिसाब से ये फिक्स आएगी। मतलब जैसे मान लीजिए ये 250 एम एम की ब्लेड है तो ये सिर्फ 250 एम एम की ही रहेगी। अब 300 एम एम के लिए ये बड़ा साइज़ का आएगा फिक्स, मतलब इसमें हम एक ही प्रकार की ब्लेड उपयोग में ला सकते हैं, इसके साइज़ को कम ज़्यादा नहीं कर सकते। पर जो हमारा एडजस्टेबल है इसकी हम लेंथ कम ज़्यादा कर सकते हैं और इसमें ही विभिन्न प्रकार की ब्लेडों का उपयोग, विभिन्न साइज़ की ब्लेडों का उपयोग कर सकते हैं। तो इन दोनों में यह मुख्यतः अंतर है और कोई अंतर नहीं। पर परंतु जो परफेक्ट काम करने के लिए उपयोग की जाती है वो क्या है, फिक्स टाइप की, मतलब ज़्यादातर उपयोग किसका होता है, फिक्स का होता है। अब देखिए इसमें देख लेते हैं, यह बिंग नट, इसकी सहायता से फिट किया जाता है किसको, ये देखिए आप देख रहे होंगे ये बिंग नट दिख रहा है आपको, ये होल्डर है हमारा, इसके माध्यम से ये होल्डर को हम इसकी लेंथ बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं। ये फिक्स होल्डर है, ये हैंडल हो गया, ये फ्रेम हो गई। अब एक और तीसरे प्रकार की भी हमारी hexa होती है, जिसे क्या बोलते हैं हम, deep cutting hacksaw, hacksaw frame. उसमें क्या होता है, जो फ्रेम दिख रही है ये इसके साइज को बड़ा कर दिया जाता है। क्यों? क्योंकि अगर हम इससे कुछ भी चीज़ काट रहे हैं तो एक लेंथ तक काट सकते हैं इतना, अगर लेकिन इतनी लेंथ तक काटना हो तो उसका उपयोग किया जाता है किसका, डीप कटिंग hexa का। तो ये हो गया हमारा hexa, इसके प्रकार को जान लिया हमने और इसके कौन-कौन से महत्वपूर्ण भाग हैं इनको जान लिया। इन्हें रिटेनिंग पिन कहते हैं, ये एडजस्टेबल ब्लेड होल्डर है, ये फिक्स ब्लेड होल्डर है, ये हैंडल है और ये फ्रेम लेंथ एडजस्टमेंट करते हैं इसके माध्यम से हम। यहाँ पर होल होते हैं और यहाँ पर भी पिन होती है, ये फ्रेम कहलाता है। और फिक्स में भी इसी प्रकार होता है सब कुछ। हैंडल दो प्रकार के होते हैं, पिस्टल ग्रिप और स्ट्रेट, यह हमने जान लिया। अब इसके बाद हम जानते हैं, अब हम बात करते हैं ब्लेड की। अब देखिए यह है ब्लेड हमारा, ब्लेड आप देख रहे हैं, इसमें दो होल होते हैं, दो होल होते हैं। अब जो इसकी मोटाई है इसे क्या कहा जाता है, बैक एज। और जो ये इस तरफ की ये साइड दिख रही है इससे साइड कहा जाता है। और नीचे दांते कटे होते हैं। और कुछ ब्लेडों में जैसे ये है, इसमें एक ही दांत, एक ही प्रकार से दांत है, नीचे की ओर दांते कटे हुए पर ऊपर नहीं है। इसमें दोनों ओर दांते कटे हुए हैं। ये आप समझ गए। तो ये हमारी ब्लेड है। अब देखिए ये इनको क्या कहा जाता है, पिन होल, क्योंकि ये रिटेनिंग पिन इनमें फंसती है और यहाँ पर फिक्स होती है। अब देखिए ये बहुत महत्वपूर्ण है, ये आपको याद रखना पड़ेगा कि जो लेंथ है, ब्लेड की लेंथ है, ये दोनों होल है ना, इन दोनों होल के सेंटर से मापी जाती है। दोनों, जैसे हम एक लाइन खींच लें, यहाँ भी एक लाइन खींच लें, और जो लेंथ नापते हैं उसे हम क्या कहते हैं, ब्लेड की लेंथ। जैसे हम बता रहे हैं आपको 250 से 300 एम एम तक की मैक्सिमम क्या हमारी ब्लेड की लेंथ होती है। ये दूसरा मुख्य पार्ट है किसका, hexa का, एक hacksaw frame और एक ब्लेड। तो इसकी 250 से 300 एम एम तक होती है। तो कैसे मापते हैं आप समझ गए होंगे, पिन होल के सेंटर से इस पिन होल के सेंटर के बीच की इसे मापा जाता है, इसे क्या कहते हैं, ब्लेड की लेंथ। अब ये हो गई हमारी। और जो सेंटर लाइन बनाई गई है ये इसीलिए बनाई गई है ताकि आपको एक आइडिया हो सके इसके लिए जो हम लाइन खींचनी है होल के सेंटर से, इसलिए सेंटर लाइन को हमने बनाया है। ये पार्ट, ये पार्ट नहीं है, बस एक छदम लाइन है, समझ गया। अब देखिए जो नीचे हमें दांते कटे हुए दिख रहे हैं, इसमें सिर्फ एक ही तरफ दांते कटे हुए हैं, दोनों साइड भी कटे हो सकते हैं जैसे इसमें। अब देखिए, अब जो दांत, दांते हैं या टीथ है, टीथ या दांते, अब यहाँ पर हमने इनको नीचे बनाया हुआ है थोड़ा जूम करके। अब ये दांते हैं, ये दांते दिख रहे हैं। अब इसको और जूम कर लें तो इधर देखते हैं। अब ये हमारे दांते हैं, ये बने हुए हैं। अब देखिए ये दो दांते हैं यहाँ से यहाँ तक निकटवर्ती, एक दांते के दूसरा दांता निकटवर्ती टीथ है, एक टीथ के दूसरे टीथ, और इन दोनों की जो दूरी होती है इसे क्या कहा जाता है, पिच कहा जाता है, समझ गए। और जो नीचे एज होता है, ये कॉर्नर वाला नुकीला, इसे क्या कहा कहते हैं, कटिंग एज। क्या कहते हैं, कटिंग एज। ये वाले भाग को क्या कहते हैं हम, फेस, और इसे क्या कहा जाता है, फ्लैंक, फ्लैंक कहा जाता है। इस तरह आप समझ गए कि पिच क्या होती है। पिच पर भी बहुत क्वेश्चन आते हैं। अब एक और चीज़ है इसमें, उसे हम कहते हैं टीपीआई, थ्रेड पर इंच और टीथ पर इंच। अब देखिए, हमने पहले ब्लेड के प्रकार देख लेते हैं, फिर पिच के आधार पर हम प्रकार देखेंगे। अब देखिए, तो जो ब्लेड है, आपने पिच जान लिया। अब ब्लेड है, ब्लेड दो प्रकार की होती है, किसके आधार पर? टेम्पर और हार्डन के आधार पर। इन्हें हार्ड और टेम्पर किया जाता है, उस आधार पर दो प्रकार की होती है, एक ऑल हार्ड और एक फ्लेक्सिबल टाइप। ऑल हार्ड में क्या होता है, ये फ्लेक्सिबल टाइप है। ऑल हार्ड में क्या होता है, पूरी हार्ड होती है, वो पूरी हार्ड होती है, टूट सकती है उसे ऐसे मोड़ने पर। उसको पूरा हार्ड हार्डन एंड टेम्प टेम्परिंग की जाती है जिसकी, उसे ऑल हार्ड ब्लेड कहते हैं। जिसे क, क, मतलब ज़्यादातर है ना, हम पूरा हार्ड कर देते हैं, कठोर धातु पे उपयोग किया जाता है। और दूसरी क्या होती है, फ्लेक्सिबल टाइप होती है। फ्लेक्सिबल टाइप में सिर्फ जो दांते हैं या टीथ है उन्हें हार्ड एंड टेम्पर किया जाता है। दो प्रकार की ये हमारी ब्लेड के प्रकार हो गए। अब हम क्या पढ़ रहे थे, पिच। पिच क्या था, दो निकटवर्ती दांतों के बीच की दूरी को हम पिच कहते हैं। और टीपीआई क्या था, टीथ पर इंच और थ्रेड पर इंच। अब देखिए, अब ये पिच के आधार पे, ये फ्लैंक लिखा हुआ है, अब पिच के आधार पर हम जानें तो कितने प्रकार की हो सकती हैं ब्लेड। अब देखिए, अब देखते हैं हम एक 1.8 mm, फिर देखते हैं 1.4 mm, फिर देखते हैं 1.0 mm, फिर देखते हैं 0.8 mm। ये चार प्रकार हैं। अब ये चार प्रकार को क्या बोला जाता है, ये कोर्स या अपरिष्कृत कोर्स कहा जाता है, जिसकी पिच, ये पिच है, ये कितनी होती है, 1.8 mm। और इसमें कितने दांते होंगे, तो इसमें दांते होंगे हमारे 14। अब जितनी बड़ी पिच रहेगी उतनी दांतों की संख्या कम रहेगी। तो यही क्या होता है, टीथ पर इंच, मतलब एक इंच में कितने दांत हैं, यहां से यहां तक एक इंच मान लिया तो इसमें कितने दांते आ रहे हैं, तीन दांते आ रहे हैं। अब देखिए, अब अगर दांतों का आकार बड़ा है, जो पिच का आकार बड़ा है, जैसे 1.8 है, तो इसमें कितने दांते आए, 14 दांते आते हैं। समझ गए आप कि टीथ पर इंच क्या होता है। अब देखिए, और दूसरा प्रकार क्या होता है, मीडियम या मध्यम कहा जाता है जिसे हिंदी में मीडियम होता है, और इसमें दांतों की संख्या होती है 18। अब देखिए, पिच की, पिच का साइज कम हुआ, दांतों का दूरी कम हुई, तो हमारे दांतों की संख्या ज़्यादा हो गई, मतलब दो दांतों के बीच की दूरी कम हो गई, 1.4 हो गई, तो दांतों की संख्या मतलब एक इंच में फिर कितने, 18 आने लगे, पहले 14 आ रहे थे क्योंकि उनका साइज बड़ा था। अब उसके बाद अगर 1 एम एम कर दिया जाए तो इसे बोला जाता है फाइन।
और फाइन में क्या होता है, फाइन में 24 टीथ्स आते हैं। इसी तरह होता है वेरी फाइन, और इसमें कितने, 32, 32 क्या होते हैं, टीथ होते हैं। अब देखिए इनका इस्तेमाल अलग-अलग प्रकार से किया जाता है। जो कोर्स टाइप है या अपरिष्कृत है, इसका उपयोग किस में करा जाता है, जितने कम दांते उतने मुलायम धातुओं पर इसका उपयोग किया जाता है। जैसे ब्रास हो गया, पीतल हो गया, इसका किया जाता है उपयोग। अब जैसे मीडियम है, मीडियम का अपना ढलवा लोहा हो गया, कार्बन स्टील हो गया, इस पर किया जाता है। अब जो फाइन टाइप का है, फाइन या परिष्कृत, इस, इसका उपयोग किस पर किया जाता है, कार्बन स्टील या कोई भी जो पाइप होते हैं उस पर किया जाता है, जैसे कॉपर के पाइप, इन पर किया जाता है, या मीडियम इस्पात पर किया जाता है, मध्यम इस्पात, मीडियम कार्बन स्टील। उसके बाद जो फाइन होते हैं, वेरी फाइन, वेरी फाइन का इस्तेमाल जैसे सीट मेटल, सीट मेटल हो गई, ये धातुओं पर, कठोर धातुओं पर किया जाता है। इस प्रकार हमने क्या जाना कि पिच के प्रकार कितने, चार प्रकार के होते हैं, आप समझ गए होंगे। अब उसके बाद आते हैं हम कि जो हमारी ब्लेड होती है, इसमें दांतों की सेटिंग है ना अलग-अलग प्रकार से की जाती है। अब ये दांते हैं, आप देख रहे होंगे यहाँ पर, ये क्या है, स्टैगर्ड सेट, मतलब इस प्रकार से की जाती है। इन अभी हम देखते हैं इनका उपयोग कहाँ होगा। अब इसमें ये दांते बने हुए हैं, एक देखिए लेफ्ट एक राइट, तो एक दायां, जैसे ये दांता है, ये दांते हैं या टीथ है, तो एक लेफ्ट में होगा एक राइट में होगा, एक लेफ्ट एक राइट, इसमें एक लेफ्ट में निकला होगा एक राइट में, एक लेफ्ट में, एक राइट में, एक लेफ्ट में, इस तरह निकले होंगे। तो इसे क्या कहते हैं, सिंगल स्टैगर्ड सेट। और इसका उपयोग किस में किया जाता है, कोर्स में, कोर्स या मुलायम धातु को काटने के लिए किया जाता है। और इसी प्रकार एक डबल स्टैगर्ड आता है जिसमें दो दांते राइट में, दो दांते लेफ्ट में, अल्टरनेट ऐसे चलता रहता है। और उसको उपयोग किस में किया जाता है, फाइन में किया जाता है। और एक अन्य प्रकार से दांतों की सेटिंग की जाती है, उसे वेब सेट बोलते हैं। अब देखिए इसके माध्यम में क्या होता है, वेब की तरह होते हैं, यहाँ आप देख रहे होंगे वेब की तरह, मतलब कुछ दांते लेफ्ट में कुछ दांते राइट में, तो ऐसा वेब, वेब के आकार का बन गया ना दांतों का अरेंजमेंट। तो और इन्हें किस में किया जाता है उपयोग, कोर्स में, वो फाइन और वेरी फाइन में। और स्टैगर्ड को किसके में किया जाता है, कोर्स में। तो इस तरह हो गया। इस तरह हमने जान लिया कि हमारी पूरा क्या बोलते हैं hacksaw frame के बारे में, ब्लेड के बारे में, पिच के बारे में, उसके अरेंजमेंट के बारे में। और अब हम जानते हैं, जैसे हाँ ब्लेड की धातु बताना भूल गया था मैं आपको। जो ब्लेड की धातु है, ब्लेड की धातु होती है high carbon steel, high speed steel और लो एलॉय स्टील, जैसे टंगस्टन एलॉय स्टील होती है।
इससे बनी होती है। अब इसकी हमने लेंथ देख ही ली थी कितनी होती है, ढाई सौ से तीन सौ एम एम तक। इसकी चौड़ाई की बात करें हम तो तेरह एम एम से सोलह एम एम तक इसकी चौड़ाई हो सकती है। अगर इसकी मोटाई की बात करें हम, इसकी मोटाई तो zero point six nine M M से ज़ीरो पॉइंट एट एम एम तक इसकी चौड़ाई हो सकती है। यह हमने जान लिया सब कुछ किसके बारे में, hexa के बारे में। अब इसका कार्य हमने जान लिया किस लिए, कटिंग के लिए। अब हम देखते हैं इसको उपयोग करते टाइम हमें क्या सावधानियां बरतनी चाहिए। जब भी हम एक hexa का उपयोग कर रहे हैं तो हमें ये हमें ध्यान देना चाहिए कि इसका टेंशन प्रॉपर हो। जैसे ये hexa है, अब देखिए इसमें एकदम फिक्स लगा हुआ है ये ब्लेड, एक प्रॉपर टेंशन पर हमारे ब्लेड को फिक्स करना है, नहीं तो ये आसानी से टूट सकता है जब हम इसका उपयोग करें। और दूसरी बात, जब भी हम कटिंग करना है तो किसी भी जॉब का अब हाथ में पकड़ के तो काट नहीं सकते, तो इसे प्रॉपर बाइस पर क्लैम्प करें और फिर हम किसका, hexa का उपयोग करें। और जैसे ये गर्म होती है तो इसे कूलिंग एजेंट के माध्यम से आप कूल कर सकते हैं। और जब भी कोई भी जॉब पर आप कट कर रहे हैं तो उससे कटिंग करना है आपको, तो उससे पूर्व आप क्या करें, एक ट्रायंगुलर फाइल लें, उसके माध्यम से बी शेप का मार्क लगा लें, फिर फाइल का इस्तेमाल करें। और देखिए आपको एक और चीज़, जब भी आप इसमें ब्लेड फिक्स कर रहे हैं तो हमेशा ध्यान दें कि इसके दांते हैं ना विंग नट की ओर होना चाहिए, क्योंकि जब भी हम कटिंग की प्रक्रिया करते हैं तो उसके माध्यम से जब भी फोर्स लगता है आगे की ओर पावर लगता है और पीछे की ओर हमें रिलैक्स रिलैक्स होकर हम खींचते हैं। तो जब भी कटिंग करने वाले दांत क्या होते हैं, आगे की ओर या विंग नट की ओर होते हैं, यह भी आप ध्यान रखें। यह कुछ सावधानियां थी, और अगर कुछ महत्वपूर्ण तथ्य छूट गए हों तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं, और हम और हमारे नोटिफिकेशन पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।